चलिए सर कोई बात नहीं, अब हम क्वेश्चन नंबर एक पंद्रह करने जा रहे हैं। हाँ, मैं आगे पीछे सवाल को जरूर कराऊँगा और ये चीजें भी दिक्कतें दूर कर दूँगा, मैं आगे पीछे सवाल को कराऊँगा, लेकिन मेक श्योर कि मैं सारे सवाल कराऊं, मैं यही कोशिश रखूँगा अपनी तरफ से। जैसे सवाल नंबर पंद्रह आपके बुक का ही है, जे आर मोंगा बुक का, कहता है the summarise old format Nisha power limited का एक बैलेंस शीट है, was as under, liability given है और एसेट गिवन है। लाइबिलिटी में आपको क्या देता है, इक्विटी शेयर कैपिटल। ध्यान देने वाली बात है, आठ रुपए ही दिए हैं इसने। अनकॉल्ड कैपिटल तीन सौ शेयर दो रुपए के हिसाब से। इसका मतलब सर सबसे पहले तो हमारे पास, मैं इक्विटी शेयर की बात करूँ, कहाँ लिखूं, यहीं लिख लेते हैं। मैं सबसे पहले इसी को समझ, समझ लेते हैं क्या लिखता है ये। इक्विटी शेयर कैपिटल बोला इसने कि भैया इक्विटी शेयर कैपिटल एक लाख साठ हजार रुपए का बनता है, एक लाख साठ हजार, और आठ रुपए ही कॉल्ड अप किया गया है, तो ऑब्वियस सी बात है आपने आठ के हिसाब से हिसाब किताब बनाया होगा। तो आठ रुपए कॉल्ड अप का मतलब अगर देखा जाए तो जो नंबर ऑफ शेयर्स निकल के आते हैं वो कितने हैं, बीस हजार। नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं यहाँ पे, बीस हजार। तो पहले ये क्लियरिटी करिए कि भैया हमारा शेयर जो है वो बीस हजार है, क्योंकि सवाल में कहीं भी नहीं दिया कि नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं। इस एक साठ को मंगवाया जिसमें से तीन सौ शेयर ने दो रुपए और नहीं दिए हुए हैं। कहता है कि लेस कॉल्स अनपेड, तीन सौ ने दो रुपए नहीं दिए हैं। दो रुपए कौन से, देखिए ये दस रुपए है, ये दस रुपए है, दस में से आठ कंपनी ने कॉल्ड अप कर लिया और दो ये वाला कंपनी ने कॉल्ड अप ही नहीं किया दो रुपए, और एक शेयर होल्डर जिसके पास तीन सौ है उसने दो नहीं दिए, तो ये वाली दो की बात नहीं चल रही, जितना कंपनी ने मांगा था उसमें से ही दो नहीं दिए। समझिएगा, जो कंपनी ने मांगा था उसमें से ही दो नहीं दिए, ऐसा मत समझना कि आगे वाले दो नहीं दिए, आगे वाले तो दो किसी ने नहीं दिए, आगे वाले दो तो बीस के बीस हजार ने नहीं दिए, एक शेयर होल्डर ने पीछे वाले भी दो नहीं दिए हैं, ठीक है ना। तो इसके बाद देखा जाए आगे क्या कहता है, आगे कहता है यहाँ पे रिडीमेबल preference share है हमारे पास जो कि डेढ़ लाख रुपए का है, ठीक है सर। तो preference share कैपिटल की अगर हम बात करें तो preference share कैपिटल हमारे पास डेढ़ लाख का है और एक शेयर की जो वैल्यू है वो है सौ रुपए। दैट इज ये जो शेयर है ये पंद्रह सौ शेयर है।
आगे देखते हैं। हमारे पास रिजर्व फंड में पैसा है, सिक्योरिटी प्रीमियम में पैसा है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में पैसा है, क्रेडिटर में पैसा है। लैंड एंड बिल्डिंग दो लाख का, प्लांट दे रखा है, इन्वेस्टमेंट दे रखा है एंड एक्सेट्रा, ये सारी बातें तो चलती रहती है एसेट्स में। The director of the company resolve to, director of the company क्या कहता है और क्या सोचता है? कहता है रियलाइज द इन्वेस्टमेंट. तो सर रियलाइज का मतलब क्या होता है? रियलाइज का मतलब होता है बेच देना। कई जगह पे सोल्ड लिखा होता है, कई जगह पे रियलाइज लिखा होता है। तो उसने इन्वेस्टमेंट को बेच दिया एक लाख रुपए का। तो हम ध्यान से देखें इन्वेस्टमेंट तो सर हमारा कितने का था? 75। मीन सर इन्वेस्टमेंट 75 का था और हमने बेचा कितने का? एक लाख रुपए का। तो इसका क्या मतलब समझे कि पच्चीस हजार फायदे में बेच दिया। तो वो पच्चीस हजार का जो फायदा होगा कहां पहुंच जाएगा? रिजर्व में भी जाएगा, यानी नेट प्रॉफिट एंड लॉस में। फोरफिटेड द शेयर विच, यानी उस शेयर को जब्त कर लिया जाए जिस शेयर होल्डर ने पैसे नहीं दिए। तो सर उसकी कौन से ऐसे शेयर होल्डर है जिसने पैसे नहीं दिए? तो यहां पे सवाल में लिखा था कि 300 शेयर होल्डर हैं जिसने दो रुपए नहीं दिए, दो रुपए नहीं दिए। तो सर मतलब क्या समझे, जिसने दो रुपए नहीं दिए तो इसने आठ में से दो नहीं दिए तो छह तो दे दिए होंगे इसने। तो हम जब फोर फीचर करेंगे तो ध्यान रखें कि हम कितना पेमेंट करेंगे, छह रुपए का करेंगे। और इसी फोर फीचर शेयर को सात रुपए में क्रेडिट आठ रुपए शेयर पेड अप कर दिया। मतलब कहता है इसी शेयर फोर फीचर को हमने सात रुपए ईच में क्रेडिट कर दिया एंड आठ रुपए पेड अप वैल्यू, मतलब आपको आठ रुपए का सर्टिफिकेट दिया और आपसे सात रुपए लेके हिसाब किताब कर दिया मैंने। आगे कहता है इशू किए मैंने दस हजार डिबेंचर, सौ रुपए का एक और प्रीमियम। सर डिबेंचर भी इशू किए हैं एक हजार डिबेंचर, तो हर एक पॉइंट की जर्नल एंट्री करनी होगी। Utilise make partly paid up to equity share fully paid up by declaring bonus, यानी जो दो रुपए शेयर्स नहीं हमने मांगे थे वो दो रुपए आपसे जीवन में कभी मांगेंगे भी नहीं, हम उसको अपनी जेब से ही फुल्ली पेड अप करने जा रहे हैं, इसका कहने का मतलब है। आगे कहता है redeem preference share at a premium ten percent. जी हाँ, ये जो डेढ़ लाख है उसके बदले आपको वापसी करेंगे, वो उसके ऊपर है। All though above resolution implement on first April. तो आप सवाल को अगर ध्यान से देखें ना, भले ही चैप्टर हमारा redemption ऑफ preference share का है, लेकिन सर preference share का redemption में तो सिर्फ छठा ही पॉइंट है, बाकी के पांच पॉइंट तो किसी ना किसी अलग जगह से कनेक्टेड है।
कुछ हमारे शेयर कैपिटल के चैप्टर आ गए। यानी देखा जाए स्टार्टिंग के दो और तीन पॉइंट तो सर ये प्योरली शेयर कैपिटल का है। पॉइंट नंबर अगर चार देखा जाए तो ये तो डिबेंचर का पॉइंट आ गया। पॉइंट नंबर पाँच देखा जाए तो बोनस शेयर का आ गया। तो जो पहले वाला जो यूनिट नंबर वन है ना, तो सवाल ऐसे ही बनेंगे आपके एग्जाम में। आप अगर कहेंगे ना कि सर इसके अंदर पाँच चैप्टर है और हम चार चैप्टर छोड़ देते हैं, एक कर लें, तो क्या पूरा सवाल कर पाएँगे एग्जाम में? तो मेरा जवाब नहीं, क्योंकि वो पूरी नॉलेज होनी चाहिए। तो हम एक एक करके पॉइंट करते हैं। सबसे पहले हमने क्या करा, इन्वेस्टमेंट बेच दिया है। तो इन्वेस्टमेंट अगर हमने बेचा है तो हम बैंक अकाउंट करेंगे, है ना, बैंक अकाउंट डेबिट। तो बैंक में सर हमारे पेमेंट आ जाएगा एक लाख रुपए और टू हमारे पास से इन्वेस्टमेंट चला जाएगा, इन्वेस्टमेंट चला जाएगा सेवेंटी फाइव का, देखिए आपके सामने था, अभी बताया भी था। और टू प्रॉफिट एंड लॉस में कितने, पच्चीस हजार। पहली एंट्री में पहला पॉइंट डन हो गया, किसी बच्चे को डाउट हो तो बता दें। पहली एंट्री या पहला पॉइंट हमने डन कर दिया, किसी बच्चे को डाउट है तो बता दीजिए। क्लियर है पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट फोरफीचर करते हैं। तो फोरफीचर के लिए क्या होता है, equity share capital account debit, है ना, और टू शेयर फोरफीचर और to calls in arrear, calls in arrear. तो सर फोरफीचर करने हैं सिर्फ हमें तीन सौ शेयर, और क्योंकि आठ रुपए ही कॉल्ड अप था, दस तो मांगा ही नहीं था, तो आठ से ही सवाल चलेगा, तो that is चौबीस सौ रुपए। और उसके छह रुपए ही दिए हैं उसने, तो तीन सौ गुना में छह रुपए, तो ये आ गया हमारा अठारह सौ। और बाकी जो होगा वो चला जाएगा तीन सौ गुना में दो, that is आपका छह सौ रुपये। तो लीजिए ये हो गया शेयर फोरफीचर। अब रीइशू की बात कर रहा है ये। रीइशू में बोला कि भैया हमें जो पेमेंट मिलेगा ना, reissue forfeiture share seven rupees each, सात रुपए का एक रीइशू करेंगे as a credit eight rupees, और उसके बदले आपको आठ रुपए का वैल्यू मिल जाएगा। यानी अगर मैं बात करूँ तो मेरे बैंक खाते में जो पैसे आएँगे वो बैंक अकाउंट में अगर डेबिट लिखूं तो कितने रुपए आएँगे सर, तीन सौ शेयर थे और मुझे तो दिए उसने सात रुपए ही, तो that is आपके पास आ गया इक्कीस सौ रुपए। और शेयर फोरफीचर अकाउंट अगर मैं डेबिट कर दूँ तो आठ और सात का कंपैरिजन होगा, सात और दस का कंपैरिजन नहीं होगा, एक रुपए का, that is आपका तीन सौ रुपए। और टू इक्विटी शेयर कैपिटल आपको जो सर्टिफिकेट मिलेगा पूरे चौबीस सौ रुपए का मिल जाएगा, यानी आठ के हिसाब से। अब इस फोरफीचर जब भी होता है उसके बाद रीइशू होता है तो एक एंट्री अपने आप ही इन दोनों के कंपैरिजन से आता है हमारा, यानी अठारह सौ कमाए और तीन सौ गवाए, तो शेयर फोरफीचर टू कैपिटल रिजर्व कितने आ जाएंगे आपके? 300 तो 1500 रुपए आपके यहाँ पे आ गए कैपिटल रिजर्व। इनके बीइंग मैं नहीं लिख रहा तो इसका मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपको भी नहीं लिखना एग्जाम में। बीइंग आपको लिखना पड़ेगा हर हाल में, चाहे कुछ भी हो जाए, तभी आपको मार्क्स मिल पाएंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। कहीं सोचो मैं भी नहीं लिख रहा तो आपको भी जरूरत नहीं है लिखने की, ऐसा बिल्कुल भी ना सोचना। चलिए सर, इसके बाद अगले पॉइंट पे चलते हैं। हमने कुछ पॉइंट, पॉइंट दो खत्म कर लिए हमने, है ना, दो तीन खत्म कर लिए पॉइंट। ऐसे ही पॉइंट धीरे धीरे खत्म करते जाओगे और आगे बढ़ते जाओगे। चलिए सर, पॉइंट नंबर चार में कहता है डिबेंचर इशू कर दो। तो डिबेंचर इशू कैसे करेंगे? Normally bank account debit, bank account debit to कितने परसेंट डिबेंचर है? एट परसेंट डिबेंचर। और कहता है जो डिबेंचर इशू किया है वो दस परसेंट प्रीमियम पे किया है। मतलब सर आपने एक हज़ार किया है तो आपने उससे एक सौ दस रुपये वसूला होगा। तो that is आपका अगर एक सौ दस रुपये वसूला है आपने तो कितने हो जाएंगे? एक लाख दस हजार, एक लाख दस हजार। आगे अगर हम इसको और कंपेयर करके एंट्री ले चलते हैं, चलिए यहां दिखाते हैं आपको। अगर आगे हम और देखें तो हम अब क्या करने वाले हैं, debenture application, debenture application to eight percent debenture, और टू में क्या कर देंगे सर, टू सिक्योरिटी प्रीमियम। कुछ बच्चे बोलते हैं सर यहाँ पे डिबेंचर सिक्योरिटी प्रीमियम लिख दें क्या? आप लिख सकते हैं, बाकी टाइम खराब है वो सिर्फ, मतलब टाइम जितना ज़्यादा से ज़्यादा बचाएं। तो सर एक लाख दस हज़ार, और ये तो एक लाख का ही होगा, और ये दस हज़ार। जिनको समझ में नहीं आ रहा उनके लिए मैं बोलूँगा हज़ार था और सौ ही दे सकते हैं, और हज़ार था और दस रुपये का प्रीमियम, ठीक है। तो लो जी, हमने कौन सी एंट्री और कर दी, चौथी एंट्री भी हो गई। अब कहता है बोनस शेयर के लिए आप क्या करें, पार्टली पेड अप वाले को पूरा बोनस दे दें। तो भैया पार्टली पेड अप वाले को बोनस देने का मतलब है सीआरआर वगैरह एक्सेट्रा क्रिएट करना। तो हम इसको लास्ट में करेंगे, क्या पता हमारे पास सीआरआर में पैसे आ जाएं, क्योंकि पहले redemption करने से पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सीआरआर बनाना पड़ेगा, फिर हम उसको बोनस में यूज कर लेंगे। तो अभी नहीं करेंगे हम पांचवी एंट्री को। इसके बाद सीधा रिडीम है। अब आप ध्यान से देखें redemption की, मैं redemption की एंट्री कर रहा हूं, थोड़ा लिखूंगा, वर्किंग नोट यहीं कर देता हूं। तो डिबेंचर जो रिडीम करना है ना, सॉरी preference share कैपिटल को रिडीम करना है, that is one lakh fifty thousand. और इसके ऊपर मतलब पंद्रह हजार का सिक्योरिटी प्रीमियम भी रहेगा। यानी अगर मैं preference share holder को पेमेंट की बात करूं तो कितना पेमेंट करना है, 165। कितने पेमेंट करना है, 165। अब अगर हम देखते हैं इसके अंदर सर, अब आगे हम चलते हैं इसके अंदर 165 के बाद आगे क्या करना है, तो सर सबसे पहले कोई फ्रेश इशू तो हुआ नहीं, सारा का सारा इंतजाम आपको रिजर्व से ही करना है, तो सीआरआर बनाना होगा आपको कितना सर, ये टोटल का। तो सीआरआर के लिए रिजर्व में तो पैसा इनफ पड़ा है, तो रिजर्व फंड का इस्तेमाल कर लेते हैं। तो लीजिए मैं सीआरआर बना देता हूँ, रिजर्व फंड, रिजर्व फंड को डेबिट कर दिया, खत्म हो गया, कितने, एक लाख पचास हजार, और टू में बन गया हमारा सीआरआर कैपिटल redemption रिजर्व। जैसे ही सीआरआर बना, अब बुला लेंगे किसको, हम बोलेंगे भैया आ जाओ preference share holder, आप आठ percent preference share capital, security premium और टू preference share holder बुला लिया हमने। इस एंट्री का मतलब है preference share को पैसा कितना देना है ये पता चलता है। तो भैया एक लाख रुपए तो तुम्हें नॉर्मली देना है, पंद्रह हजार रुपए तुम्हें एक पंद्रह सॉरी एक पचास, एक पचास तो आपको नॉर्मल देना है, है ना, एक पचास पंद्रह प्रीमियम, तो टोटल एक लाख पैंसठ हजार देने हैं। अब भैया preference share holder आपको पेमेंट करने जा रहे हैं, तो मैंने क्या करा, टू बैंक, टू बैंक करने का मतलब है उसको पेमेंट हो गया, तो कितना पेमेंट हो गया, एक लाख पैंसठ हजार, एक लाख पैंसठ हजार। अब इस सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करना है सर, इस सिक्योरिटी प्रीमियम को, तो हम एंट्री करेंगे security premium to security premium. इस एंट्री को मैं पहले समझा चुका हूं कि क्यों सिक्योरिटी प्रीमियम, ये डेबिट है बैलेंस शीट वाला, जो कि आ जाएगा पंद्रह हजार मात्र, और क्रेडिट है जो ऊपर लिखा है, क्रेडिट में ये वाला है, ठीक है। अब जाके बोनस शेयर इशू करेंगे ना, यानी जो हमने सोचा तो ज्यादा बड़ी बेटर है। सर ऐसा क्यों कह रहे हो, क्योंकि अब हमारे पास सीआरआर में ना डेढ़ लाख रुपए है, और जो हमें बोनस पार्टली पेड अप को बनाना है, उस बोनस की बात करें तो सर बीस हजार शेयर होल्डर हैं और उसको दो रुपए ही तो कंपनसेट करना है, क्योंकि आठ का हिसाब किताब था तो दो ही तो रह गए थे जो नहीं लिए थे। तो देखा जाए तो यहाँ पे कितना कंपनसेट करना है हमें, मात्र चालीस हजार। तो अब हम एंट्री कर सकते हैं, पहले शेयर फाइनल कॉल कर लेते हैं, शेयर फाइनल कॉल और to equity share capital. Sir कितने बोनस शेयर होंगे, तो जवाब है चालीस हजार रुपए हमें इंतजाम कर लिए हैं वैसे तो, ये चालीस हजार आ गया।
इसके बाद क्या करेंगे हम, सीआरआर का पैसा ले लेते हैं बोनस शेयर में ना, तो सीआरआर को डेबिट कर लिया to bonus share, bonus share चालीस हजार, चालीस हजार। अगली एंट्री एक लास्ट एंट्री बचती है जो कि बोनस शेयर को हम करने वाले हैं। सर बोनस शेयर कैसे करेंगे, हम करेंगे क्या, बोनस शेयर, बोनस शेयर और to share final call forty thousand और फोर्टी थाउजेंड। ये लीजिए हमारा पूरा सवाल हो गया। क्लियर? आपका पूरा सवाल इस तरीके से ये हो जाता है। कहता है you are required so journal entry record above transaction in the books of the company, तो हमने जर्नल एंट्री कर दिया है। किसी बच्चे को कोई भी डाउट है तो इस सवाल में पूछिए, फिर हम अगले सवाल पे चलेंगे। अगला सवाल कौन सा तैयार कर रखा है देख लेते हैं। अगला सवाल है दो सौ preference could not be trace eight percent ten percent free required term provision companies. ठीक है, हाँ अगला ही कर लेंगे, इसमें एक और चीज सीखेंगे हम। किसी को डाउट?